Hello everyone, welcome to Disha Publication YouTube channel. और आज की रणनीति के वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की रणनीति हम बनाने वाले हैं IBPS Clerk Prelims के ऊपर। आप सभी को पता है कि 3 सितंबर और 4 सितंबर को आपका पेपर होने वाला है IBPS Clerk प्री का। 28 सितंबर को भी डेट दिया गया था पर वो हुआ नहीं, तो ये अच्छी बात है कि आपको थोड़ा सा टाइम मिल गया। तो 3 तारीख और 4 तारीख, ये दो डेट जो है वो IBPS Clerk प्री के लिए रखा गया है। तो लास्ट मिनट में क्या चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए, किस तरीके से मेंटली प्रिपेयर होके जाना है, हम उसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अरेंजमेंट के ऊपर कि एग्जामिनेशन के लिए जाने से पहले क्या-क्या चीजें आपकी सही तरीके से अरेंज होनी चाहिए। तो सबसे पहला जो आता है वो है आपका एडमिट कार्ड। अगर आपने एडमिट कार्ड अभी तक सही से डाउनलोड नहीं किया है, उसको अरेंज नहीं किया है, उसके साथ साथ जो आप आईडी प्रूफ ले जाते हैं उसकी फोटोकॉपी, ओरिजिनल कॉपी, वो सारी चीजें अगर आपने अरेंज नहीं किया है अभी तक, तो आप सभी लोग Exam से पहले ही इन चीजों को अरेंज करके अपने पास रख लें, ठीक है। एक्स्ट्रा कॉपी अपने साथ अपने पास रखें ताकि अगर किसी वजह से, किसी कारणवश अगर वो स्पॉइल हो जाता है तो आपके पास अगर एक्स्ट्रा कॉपी रहेगा तो वो आपको मदद ही करेगा। क्योंकि कई सारे सेंटर्स ऐसे पड़ते हैं, आपको दूसरे शहर जाना है, वहां पे सेंटर्स काफी दूर होते हैं और वहां पे आपको फोटोकॉपी शॉप जो है वो आपको नहीं मिलेगा, वहां पे आप वो चीज नहीं कर पा-, करवा पाएंगे या कोई भी ऐसी परेशानी आपके बीच आ सकती है, इसीलिए पहले से ही इन ये चीजें अरेंज होनी चाहिए। बाकी एग्जामिनेशन के लिए मेंटली प्रिपेयर होने की बात मैंने करी है, तो उसके लिए क्या करना है कि आपको यहाँ पे इस समय पे, क्योंकि आप जो Exam के लिए है वो 1-2 दिन रह गए हैं, उसके बाद आपका पेपर होने वाला है कंटिन्यू 3 तारीख और 4 तारीख को, तो यहाँ पे आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। स्ट्रेस नहीं लेने के लिए क्या करना है कि लास्ट टाइम में बहुत सारे बच्चे ऐसी गलती करते हैं कि वो चाहते हैं कि मैं रात भर में पूरा का पूरा बुक जो है, पूरी की पूरी स्टडी मटेरियल सिलेबस जो है एक बार फिर से मैं कवर कर जाऊं। ये गलती आप बिल्कुल ना करें। अभी तक आपने जो पढ़ा वो वेल एंड गुड है, ठीक है। अभी तक की तैयारी ही आपको हेल्प करेगा उस दिन के एग्जामिनेशन में, ना कि रात भर में अगर आप चाहेंगे कि मैं 15 चैप्टर 20 चैप्टर में पूरा ग्रास्प कर जाऊं और उस चीजों को जाके फिर वहां पे 3 तारीख और 4 तारीख को वहां पे दिख जाएगा, तो ये आपकी गलतफहमी होगी। क्योंकि अगर अभी तक आपने नहीं पढ़ा तो लास्ट टाइम में आप इतना करने से सिर्फ और सिर्फ अपने लिए जो है वो एक स्ट्रेस क्रिएट करेंगे और कुछ नहीं होगा। तो लास्ट टाइम में अगर आप कुछ करना चाहते हैं रिविजन के लिए तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप अभी 1 से 2 मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे दें, ठीक है, और आराम से चिल करें, थोड़ा सा मेंटल को, जो मेंटल पीस है वो बना के रखें, वो बहुत जरूरी है। क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद वो नेचुरल है कि आपके अंदर थोड़ा सा प्रेशर बिल्ड होता है, लेकिन उस प्रेशर को बिल्ड नहीं होने देना है। इसी तरीके से आप आराम से 2 मॉक टेस्ट डेली बेसिस पे अगर आप दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं दिया है तो इन लास्ट दो तीनों, दो तीन दिन में आप कम से कम 5 से 6 मॉक टेस्ट आराम से सिर्फ सॉल्व करें, उसको देखें, ठीक है, और चिल करें, थोड़ा सा अपना समय जो है वो थोड़ा सा पीस में गुजारें। लेकिन हाँ, यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखना है कि पढ़ाई के माहौल से अलग ना हो, ठीक है। यहाँ पे पीस में रहने का, चिल करने का मतलब ये नहीं है कि आप पार्टी करने लग जाएं, घूमने लग जाएं, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा पढ़ाई का माहौल बना के रखें, बस प्रेशर जो है वो आप लोग बिल्ड ना करें, ठीक है। अब उसके बाद मैंने बोला कि बहुत ज्यादा पढ़ाई अभी लास्ट में नहीं करना है, ठीक है। अब कई सारे बच्चे ऐसे हैं, अगर मान लो अभी तीन सब्जेक्ट है आपके पास, इंग्लिश है, क्वांट है, रीजनिंग है, तीन पेपर आपके होंगे। मान लो आपके क्वांट और रीजनिंग सही है, लेकिन इंग्लिश जो है वो थोड़ा सा वीक है, काफी बच्चे ये प्रॉब्लम जो है वो फेस करते हैं। तो यहाँ पे आपको ये नहीं करना कि आप बैठ के रात में आप रूल्स रट रहे हो, रट रहे हो, रट रहे हो, ठीक है। कई सारे ऐसे पोर्शंस हैं हर एक सब्जेक्ट में जो कि आप सिर्फ उतने पोर्शंस को कवर करने के करके उस 20 मिनट का समय आपको मिलता है। आपको पता है कि यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग रखा गया है, तो उस 20 मिनट में आप सेलेक्टेड टॉपिक्स को अगर अटेम्प्ट करेंगे, आपकी स्ट्रेटजी अगर उस तरीके से होगी तो आप पेपर क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। जो कट ऑफ है वो आप क्लियर कर पाएंगे। तो यहाँ पे कुछ बातें मैं उसको भी लेके बताऊंगा यहाँ पे। उसके बाद आप निगेटिविटी से हमेशा दूर रहें इस समय पे। आपके फ्रेंड्स क्या कह रहे हैं, आपके रिलेटिव क्या कह रहे हैं, ठीक है, या किसी भी तरह की नेगेटिविटी, कुछ निगेटिव चीजें आप इंटरनेट पे ना देखें। तो ये सब चीजें आप, आपको करना बहुत जरूरी है इस वक्त, क्योंकि अगर निगेटिव चीजें आपके माइंड में आती है तो वो आपको उस निगेटिव सोच की तरफ ले जाएगी। आपका पॉजिटिविटी जो मेंटेन होना चाहिए, एक पीस जो आपके माइंड में मेंटेन होना चाहिए, वो चीजें वो नहीं हो पाएगा। इसीलिए negative news, negative thoughts, negative comment आपके फ्रेंड से, आपके फैमिली से, आपके रिलेटिव से, इन चीजों से अभी आपको दूर रहना है। और जैसा कि मैंने कहा कि एक पढ़ाई का माहौल जो है वो हमेशा अपने आसपास बिल्ड करके रखें। एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचना, ये जो है वो गलती बहुत बच्चे करते हैं कि अगर आपको दस बज के पंद्रह मिनट का टाइम दिया गया है रिपोर्टिंग टाइम, तो बच्चे उसी दिन सेम डे ट्रेवल करते हैं। अगर आपका सेंटर दूर रखा गया है, दूसरे सिटी में दिया गया है, तो आप कोशिश करें कि अगर सुबह में आपको दो तीन घंटे का सफर करना है तो कोशिश करें कि उससे एक दिन पहले आप उस जगह पे पहुंच जाए, वहां स्टे कर लें और कल होके पीसफुल माइंड से आप जाके पेपर दें वहां पे। सेम डे आप ट्रेवल करते हैं, आप स्ट्रेस क्रिएट करते हैं अपने माइंड में और फिर जाके पेपर में भी आपको दिक्कत होती है, तो ये गलती भी बिल्कुल आप लोग ना करें। उसके बाद जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, आपके सामने एक सिस्टम रखा होता है, ठीक है, वहां पे अनाउंसमेंट होता रहता है कि भाई आप, आप अपने सिस्टम में जो आईडी पासवर्ड है वो आप ध्यान से डालें, ठीक है, ये सब चीजें अनाउंस वहां पे होता रहता है। तो उस समय पे उन इंस्ट्रक्शंस पर ध्यान दें, ठीक है, कि आपके आईडी पासवर्ड जो है वो आप वहां पे गलत टाइप ना करें, आपके लॉगिन टाइम में जो है वो लेट ना हो जाए। तो यहाँ पे अगर आप गलती कर देते हैं उस वक्त, क्योंकि वहां पे कहीं ना कहीं कुछ ना करके भी थोड़ा सा प्रेशर हर एक बच्चे के माइंड में होता है। तो वहां पे उस प्रेशर के माहौल के बीच में अगर आप आईडी पासवर्ड जब आपका लॉगिन होना होता है उस टाइम पे अगर आप गलती कर देते हैं तो वो चीजें आपके अंदर बहुत एक अलग तरीके का प्रेशर बिल्ड कर देता है कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। ये चीजें नहीं करनी है। आराम से जो भी इंस्ट्रक्शंस आपको वहां पे दिया जा रहा है, सुनाया जाता है कि अभी ये आपको करना है, अभी ये आपको ये करना है, उसको ध्यान से सुने, ठीक है। अब इंस्ट्रक्शंस की मैंने बात करी तो इंस्ट्रक्शंस की बात मैं एक जगह और करूंगा कि जब आप पेपर दे रहे होते हैं, ठीक है, आपके सामने क्वेश्चंस आ रहे हैं, चाहे वो इंग्लिश के हैं, क्वांट के हैं, रीजनिंग के हैं, आप जो इंस्ट्रक्शंस क्वेश्चंस के ऊपर दिए गए हैं उन इंस्ट्रक्शंस को आप बहुत ध्यान से पढ़ें। कई बच्चे गलती करते हैं इंग्लिश पोर्शन में, ठीक है, क्वांट और रीजनिंग में तो बिना इंस्ट्रक्शंस पढ़े आप क्वेश्चन सॉल्व कर ही नहीं सकते हैं। लेकिन इंग्लिश में क्या होता है कि आपके ऊपर एक मेन इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, उसके नीचे आपके कई तीन चार क्वेश्चन अलग अलग होते हैं, तो वहां पे जो मेन इंस्ट्रक्शंस है उसको भी आप ध्यान से पढ़ें। क्या पता वो कुछ और कह रहा हो, वो एंटोनिम पूछ रहा हो, आप सिनोनिम समझ के आंसर डाल दें। ये गलतियां हो सकती है इंग्लिश पोर्शन में। तो वहां पे आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी इंस्ट्रक्शंस हर एक क्वेश्चन में दिया रहे, किसी भी सब्जेक्ट की बात करो यहाँ पे, वो इंस्ट्रक्शंस को आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। जानते हुए भी अगर आप इंस्ट्रक्शंस गलत पढ़ लिए तो आपके नंबर वहां पे डिडक्ट हो जाएंगे, क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा वहां पे। उसके बाद एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले जो आपकी पहला मतलब आखिरी रात जो आप सो रहे हैं, पीसफुली सोएं, ठीक है, प्रॉपर स्लीप लेके जाएं। उससे क्या होगा कि आपका एक मेंटल पीस बना रहेगा, ठीक है। रात भर मतलब जग के आप पेपर एनालाइज कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, ये प्रेशर आप एक दिन में बिल्ड करके इतना कुछ करके आप कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। वो अननेसेसरी बर्डन अपने माइंड पे आप क्रिएट कर रहे हैं। आपको तैयारी करनी ही थी तो आप पिछले छह महीने एक साल में करते, ठीक है। काफी बच्चों ने कर लिया होगा, यहाँ पे मैं कुछ निगेटिव चीजें नहीं बोल रहा। मेरे कहने का मकसद यही है कि अगर आपने प्रिपेयर कर लिया है, जितना भी प्रिपेयर किया है, आप लास्ट डे अगर तीन तारीख को आपका पेपर है, सुबह के दस बजे आपका रिपोर्टिंग टाइम है, तो उस रात दो तारीख की रात में आप पीसफुली स्लीप आराम से सोएं और अपने माइंड को एक पीस दें, थोड़ा सा बर्डन से हटाएं उस चीज को, ठीक है। तो ये सब चीजें कुछ आपको ध्यान रखनी है, कुछ बातें हैं, ठीक है, जो कि नॉर्मली बच्चे फेस करते हैं, ठीक है। हमारा भी एक्सपीरियंस रहा है इन चीजों में, तो हमें भी पता है कि किस किस पॉइंट पे गलती हो सकती है। अब हम बात करेंगे कुछ सब्जेक्ट मैटर के ऊपर। आपको पता है कि तीन सब्जेक्ट है, आपको सेक्शनल टाइमिंग दिया गया है ट्वेंटी मिनट्स ईच। इंग्लिश में आपके थर्टी क्वेश्चंस हैं, रीजनिंग में थर्टी फाइव और न्यूमेरिकल एबिलिटी में थर्टी फाइव क्वेश्चंस, हंड्रेड क्वेश्चंस आपको पूछे जा रहे हैं। अब यहाँ पे 20 मिनट का सेक्शनल टाइमिंग है। कट ऑफ आप सभी लोगों को पता है कि जो 2020 का कट ऑफ था वो 58.75 मार्क्स रहा था, 2021 में 50.5 मार्क्स रहा था, यानी कि मान लो 51 मार्क्स रहा था। अब ये 2022 में आप पेपर देने जा रहे हैं, यहां पे आपको थोड़ा सा एक एनालाइज करके चलना पड़ेगा कि आपके जो अटेम्प्ट होंगे वो थोड़े मतलब एक अच्छे लेवल पे होंगे, क्योंकि कंपटीशन जो है वो हर साल क्या हो रहा है, वो इंक्रीज हो रहा है। तो आपके कट ऑफ डाउन जाएंगे, हाई जाएंगे, उन चीजों के ऊपर सोच ना करके अगर आप अपने परफॉर्मेंस के ऊपर सोचें, आप अपने अटेम्प्ट्स के ऊपर सोचें, आप अपने एक्यूरेसी के ऊपर सोचें, तो वो ज्यादा बेहतर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूं कट ऑफ की, मान लो कि इस साल की कट ऑफ जो है वो कहीं ना कहीं 55 के अराउंड कट ऑफ रहेगा, तो 20 मिनट आपको हर एक सब्जेक्ट में मिल रहा है, रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश में, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन तो कई प्रकार के आपके पास होंगे। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं, जिन बच्चों का कंप्रीहेंशन जो आरसी आपको पूछे जाते हैं, अगर कंप्रीहेंशन रीडिंग एबिलिटी आपकी बहुत अच्छी नहीं है, आप टाइम टेकिंग प्रोसेस है अगर आपके लिए वो चीज, तो उसको आप लास्ट में कवर करें, ठीक है। उससे पहले जितने भी आपके मिसलेनियस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, चाहे वो क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स, अगर आपको डायरेक्ट लग रहा है कि हाँ ये आंसर होगा, आप उस क्वेश्चन को कवर कर लें, ठीक है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चन को कवर कर लें, सेंटेंस रीअरेंजमेंट वाले क्वेश्चंस को कवर कर लें, जो फ्रेज रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन आ रहा है उसको कवर कर लें, फिलर्स वाले क्वेश्चंस को आप कवर कर लें। तो ये सारे क्वेश्चंस आप थोड़े से जल्दी कवर कर पाएंगे। 20 मिनट में अगर आपने मान लो 10 मिनट के अंदर 10 से 15 क्वेश्चन इस तरीके के क्वेश्चंस को आपने कवर कर लिया, तो आपके लिए ये बेहतर होगा कि लास्ट में जब आप आरसी आप, आपके पास मान लो कि दो आरसी पूछे गए या एक एक आरसी पूछे गए जिसके ऊपर 7-8 क्वेश्चंस हैं, तो आप वो कर पाएंगे इजीली, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो पोर्शन आपको आ रहा होता है, जिनके बारे में जानकारी है, नॉलेज है, आपको लगता है कि मैं इसको 100% एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट कर सकता हूं, वही पोर्शंस को आप जो है वो अटेम्प्ट करें। वहां पे 20 मिनट में आप पह, जो पहला 1-2 मिनट है वो आप पेपर को एनालाइज कर लें कि हाँ ये ये क्वेश्चंस दिए गए हैं मेरे पास, मैं इसको कवर कर, कर यहाँ पे सॉल्व जल्दी कर पाऊंगा, तो आप उसी को कवर कर लें। उसी तरीके से अगर मैं क्वांट की बात करूं तो क्वांट में देखिए आपके पास जो है वो सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्वेश्चंस होंगे, तो ये सब चीजें आप जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। जो डीआई के क्वेश्चंस है बहुत इजी क्वेश्चन होता है, डीआई का ग्राफ भी बहुत इजी होता है, डायरेक्ट डाटा आपके पास दिया जाता है, क्वेश्चन पढ़ना है, डाटा देखना है और सॉल्व करना है, वहां पे आपका स्पीड मैटर करेगा। क्वांट और रीजनिंग में आपका स्पीड बहुत मैटर करेगा, उस 20 मिनट में आप कितना अटेम्प्ट कर पाते हैं। तो इस तरीके से आप क्वांट में भी कवर कर पाएंगे। रीजनिंग में भी आपको पता है कि अराउंड 20 क्वेश्चंस आपके सिटिंग अरेंजमेंट और पजल जो है वो कवर करेगा। बाकी के 15 क्वेश्चन जो है वो आपके मिसलेनियस टॉपिक्स जिसमें कि blood relation, direction and distance, coding decoding, right, order and ranking, inequalities, syllogism, ये सारे पोर्शंस आपके कवर करेंगे। तो ये 15 नंबर तो आप आराम से 5 7 8 मिनट में इस 15 क्वेश्चन को आप सॉल्व करके 15 नंबर पा सकते हैं। बाकी बच गए आपके 20 क्वेश्चन सिटिंग अरेंजमेंट और पजल के, वो भी बिल्कुल डायरेक्ट होते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत कॉम्प्लेक्स हो सकता है, तो वो उसके लिए अगर आप मान लो कि पहले 8 मिनट में आपने वो 15 क्वेश्चन कर लिए, तो बाकी के समय जो आपके पास बच गए 12 मिनट, उस 12 मिनट में अगर 15 क्वेश्चन भी आपने सिटिंग और पजल का कर लिया तो 25 क्वेश्चन आपके अराउंड जो है वो कवर हो जाएंगे। तो इसी तरीके से अगर 25, 25 और 25 तीन तीन सेक्शन में अगर आप कुल मिला के 75 क्वेश्चंस कवर कर लिया और आपकी एक्यूरेसी अगर 90% भी है, 95% है, तो आप एक अच्छा मार्क्स गेन कर पाएंगे। आपकी कोशिश हमेशा यही रहनी चाहिए कि आप 25 प्लस अटेम्प्ट हर एक सेक्शन में करें और वहां पे सिर्फ अटेम्प्ट नहीं करना है, आपको एक्यूरेसी भी मेंटेन करना है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग भी पेपर में यहाँ पे है। अगर आप तुक्का वहां पर लगाएंगे, तुक्का अगर आपका निगेटिव ज्यादा हो गया तो नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर जो है वो बहुत ही नीचे चले जाएंगे। लेकिन अगर आप एक्यूरेसी के साथ कर रहे हैं, आपने 75 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए जहां पे आपके 74 करेक्ट हो रहे हैं, 72 करेक्ट हो रहे हैं, तो जब नॉर्मलाइज होकर आपके मार्क्स आएंगे तो मार्क्स आपके बढ़ के आएंगे। इस बात को थोड़ा सोचिएगा। आप तुक्का लगा के आप 80 अटेम्प्ट कराए, 85 अटेम्प्ट कराए, दैट डजंट मैटर। आपको अगर आपने सही तरीके से सॉल्व नहीं किया, एक्यूरेसी अगर आपका नहीं है तो आपके मार्क्स नीचे चले जाएंगे। लेकिन एक्यूरेसी है तो आपके मार्क्स के पॉजिटिव जाने के प्लस टू प्लस थ्री और ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। इस चीज को थोड़ा समझिएगा आप लोग। तो बस यही बातें आज आप सभी लोगों से करनी थी कि पेपर देने जा रहे हैं, ठीक है। अभी तक हम आपको गाइड करते हैं, चाहे वो बुक से हो चाहे वो वीडियो से हो। तो लास्ट टाइम भी सोचा कि चलो बच्चों के साथ बातचीत किया जाए और उनको बताया जाए कि अभी पेपर आप जो दोगे उसमें किन बातों का आप ध्यान रखेंगे। बाकी अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस एग्जामिनेशन को लेके है, सब्जेक्ट को लेके है, लास्ट टाइम अगर आपको कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर आप सभी लोग वेलकम हैं, अपने कमेंट्स डालें। आपका जो जवाब है वो बहुत जल्दी ही आपको मिल जाएगा, एग्जाम से पहले ही मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आज की इस वीडियो में आने के लिए, इसको देखने के लिए, समझने के लिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि बच्चे नजरअंदाज कर देते हैं, जिसको नहीं करना है, ठीक है। So thank you once again for watching this video. Have a good day, take care and best of luck for your exam.